हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप लाइव मार्केट में ट्रेड कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हम लाइव मार्केट में ट्रेड करेंगे वहाँ पे हम डिफरेंट एंगल के बेसिस पे ट्रेड करेंगे। यहाँ पे हम कुछ पैटर्न फाइंड करने की कोशिश करेंगे, अगर पैटर्न मिलता है तो, नहीं मिलता है तो यहाँ पे हम और भी कैंडलस्टिक के जरिए फाइंड करने की कोशिश करेंगे कि वहाँ से कुछ हमें ट्रेडिंग स्ट्रेटजी मिल जाए। नहीं मिलेगा तो फिर हम ऑप्शन चेन के भी मदद लेने से भी नहीं चुकेंगे। तो हम यहाँ पे कुछ भी ऐसा फाइंड करेंगे, कुछ भी ऐसा हिंट खोजेंगे, चाहे जहाँ से भी हमें मिले, उसके बेसिस पे यहाँ पे हम ट्रेड करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अगर हम निफ्टी के चार्ट को देखें तो देख सकते हैं ये निफ्टी का आपका लगभग फाइव मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है और मार्केट ओपन हुए लगभग आपका पंद्रह मिनट के करीब हो गया। और यहाँ पे आप प्राइस में मोमेंटम देख सकते हैं। और यहाँ पे क्या कुछ हुआ है, अगर आप लास्ट ट्रेडिंग सेशंस देखें तो देख सकते हैं पहला बॉटम यहाँ पे, दूसरा बॉटम यहाँ पे, तीसरा बॉटम यहाँ पे, यानी ट्रिपल बॉटम का फॉर्मेशन किया था और आपका ये क्रूशियल सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन हुआ था। लेकिन आज क्या किया, प्राइस आपका गैप डाउन ओपन हुआ और इस और इस क्रूशियल सपोर्ट लेवल को इसने आसानी से ब्रेक कर दिया है। अब यहाँ पे एक और चीज हुआ है, एक और यहाँ पे हमारा क्रूशियल लेवल था, वो था आपका 17,700, इसको भी ब्रेक करके नीचे ही ओपन हुआ है। अब ये जो ट्रेड कर रहा है आपका 17,625 से लेके 630 के करीब ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे क्या काम किया जा सकता, थोड़ा मैं और आपको क्लैरिटी के साथ बताता हूँ। 17,625 से लेके 30 करीब ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे जो रिस्की ट्रेडर है, जो रिस्क लेने को तैयार है, वो यहाँ पे भी सेल साइड की तरफ पोजीशंस ले सकते हैं। एसएल जो उनको रखना होगा आज का हाईएस्ट पॉइंट 17,690 के करीब जो आपका यहाँ पे है, ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। यहाँ पे भी सेल साइड की तरफ ट्रेड बनाया जा सकता है, लेकिन सिर्फ रिस्की ट्रेडर के लिए। अगर आप यहाँ पे सेफ जाना चाहते हैं तो हम क्या देखेंगे, इसके नीचे एक और सपोर्ट लेवल है 17,600, इसका ब्रेक होने का वेट करेंगे। अब जैसे ही सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके नीचे आएगा, यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर लेंगे और ऐसे कंडीशन में हम एसएल रखेंगे 17,650 का और टारगेट प्राइस दोनों कंडीशन में हमारा क्या होगा, 17,500 का टारगेट प्राइस होगा। इस कंडीशन में भी अगर आप यहाँ पे भी सेल करते हैं, अभी जिस लेवल पे ट्रेड करा फिर भी आपका टारगेट अल्टीमेट होगा 17,500 और 17,600 का लेवल ब्रेक होने के बाद भी करते हैं तो भी टारगेट आपका यही होगा, एसएल दोनों में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो आप सपोर्ट लेवल के ब्रेक होने का वेट कीजिए, रिस्क लेना चाहते हैं तो यहाँ पे भी ट्रेड लिया जा सकता है। तो अलग-अलग ट्रेडर्स के लिए अलग-अलग सिचुएशन में ट्रेड लेना बनता है। तो यहाँ पे क्लैरिटी के साथ हो गया। अब हमें थोड़ा सा सेफ जाना है तो हम क्या करेंगे, इस लेवल के ब्रेक होने का वेट करेंगे। जैसे ही हमारा 17,600 का लेवल ब्रेक होगा हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हो जाएगा और यहाँ पे एट द सेम टाइम हमारा एसएल भी एग्जीक्यूट हो जाएगा 17,650 के करीब और हमारा टारगेट भी एक्टिवेट हो जाएगा जो कि होगा आपका 17,550 और 17,500। हम यहाँ पे 17,500 के लेवल के लिए जाएंगे और यहाँ पे भी चाहे तो अगर मार्केट में कुछ वैसा हिंट नहीं मिलता तो यहाँ पे भी हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे, दोनों ऑप्शन हमारे पास होगा। तो अल्टीमेट हम इसी टारगेट प्राइस के लिए जाएंगे। तो यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब ये हमारे 17,600 के लेवल को ब्रेक करके नीचे आ जाता है, यानी ये हमारे सेलिंग जोन में आ जाता है, जहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना है उस जोन में आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। तो थोड़ी देर हम बाद आपसे मिलते हैं। तो यहाँ पे वापस से चार्ट पे आ गए और देखिए प्राइस आपका लगभग 17,600 के लेवल को ब्रेक करने ही वाला है और जैसे ही ब्रेक करेगा हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। देख सकते हैं ब्रेक हो गया आपका 17,600 के नीचे आ गया और अभी भी आपका नीचे ही ट्रेड कर रहा है। तो that means to हमारा सेल साइड वाला जो कॉल था वो क्या होगा, वो यहाँ पे एक्टिव हो गया है। तो हमने यहाँ पे सेल कर दिया। अब यहाँ पे हमारा एसएल क्या लग गया, 17,650 का एसएल लग गया और टारगेट प्राइस हमने क्या रखा था, 17,500 का यहाँ पे हमने टारगेट प्राइस रखा था। तो यहाँ पे हमारा सारा कुछ वेल डिफाइन है, एंट्री पॉइंट वेल डिफाइन है सेल साइड की तरफ, स्टॉप लॉस वेल डिफाइन है और टारगेट प्राइस भी हमारा यहाँ पे वेल डिफाइन है। तो यहाँ पे अब हमें थोड़ा सा वेट करना है कि प्राइस आपका कैसा मोमेंटम दिखाता है। तो आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर ये मेरे स्टॉप लॉस को हिट करता है या फिर टारगेट प्राइस को हिट करता है या फिर मार्केट में कुछ ऐसा मोमेंटम देखने को मिले जहां पे मुझे आपको एक्सप्लेन करना पड़े। तो आपसे थोड़ी देर बाद वापस से मिलते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आए, टाइम हो रहा है आपका 10 बजे यानी 10 ए एम यहाँ पे हो चुका है और प्राइस जो अभी भी आपका 17,600 के लेवल पे ही ट्रेड कर रहा है, यानी जहाँ पे हमने एंट्री लिया था सेल साइड की तरफ वहीं पे ट्रेड कर रहा है। तो अब यहाँ पे मुझे डाउट हो रहा है कि क्या यहाँ पे ये बॉटम फॉर्मेशन कर रहा है, क्या यहाँ से प्राइस अप साइड की तरफ जाएगा या फिर प्राइस यहाँ से नीचे साइड की तरफ कंटिन्यू रहेगा। तो यहाँ पे मुझे थोड़ा सा डाउट हो रहा है। तो ये डाउट को क्लियर करने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ऑप्शन चेन की मदद लेंगे। ऑप्शन चेन पे देखते हैं कि वहाँ पे क्या कुछ बिल्डअप हो रहा है। अगर वहाँ पे मुझे नीचे साइड की तरफ हिंट मिलता रहेगा तो हम पोजीशंस कंटिन्यू करेंगे, लेकिन अगर यहाँ पे मुझे रिवर्सल की तरफ हिंट मिलेगा तो यहीं पे हम अपने पोजीशन से एग्जिट कर लेंगे, चाहे यहाँ पे हम प्रॉफिट में एग्जिट करें या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट करें या फिर हम लॉस में एग्जिट करें, यहाँ पे हम अपने पोजीशन से एग्जिट हो जाएंगे किसी भी कंडीशंस में अगर मार्केट मेरे फेवर में मूव करता हुआ नहीं दिखा आने वाले टाइम में। तो, तो यहाँ पे अब हम निफ्टी के ऑप्शन चेन को देखना चाहेंगे। देख सकते हैं प्राइस अभी भी आपका 17,584, that means to आपका 17,600 के करीब ही ट्रेड कर रहा है, जहां पे आपने सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट किया है। तो यहाँ पे हम 17,600 के लेवल पे देखना चाहेंगे क्या कुछ बिल्डअप हो रहा है। अगर हम इधर पुट साइड की तरफ देखें तो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट लगभग आपका 32.1 लाख के करीब है और इधर भी change in open interest exact same आपका 32.1 लाख के करीब ही है। अगर हम ओपन इंटरेस्ट की बात करें इधर आपका लगभग 41.5 लाख के करीब है और इधर आपका 72.7 लाख के करीब ओआई है। तो अभी हम ज़्यादा ओआई पे फोकस नहीं करेंगे क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट नेगेटिव साइड की तरफ है पिछले दो दिनों से ही। और यहाँ पे हम आज देखेंगे कि आज यहाँ पे किसका दबदबा है, यहाँ पे पुट राइटर्स का दबदबा है या फिर यहाँ पे कॉल राइटर्स का दबदबा है। अभी यहाँ पे अगर हम देखें तो आपका ओआई चेंज पे फोकस करें तो जितना पुट राइटर्स का एग्जैक्ट सेम आपका यहाँ पे कॉल राइटर्स का भी देखने को मिल रहा है, एकदम सेम यहाँ पे हमें क्लियर कट देखने को मिल रहा है। तो अभी जो हम बात करें तो ये अभी हमारा लेवल मेक और ब्रेक लेवल बन गया है, यानी अभी प्राइस ना ही इससे ज़्यादा नीचे जाने वाला है और ना ही ज़्यादा इससे ऊपर आने वाला है, इसी लेवल के करीब ट्रेड करता हुआ दिखेगा। अब यहाँ पे देखिए चेंजेस हो गया, क्या चेंज हुआ, पुट साइड की तरफ जो ओआई चेंज है वो 32.1 से डिक्रीज होके आ गया है 30.8 के करीब और यहाँ पे ओआई भी डिक्रीज हुआ है। तो क्या पुट साइड की तरफ इंक्रीज हुआ, इधर देखिए 41.5 से इंक्रीज होके आपका कहाँ पे आ गया 43.6 के करीब और इधर आपका 32.1 से इंक्रीज होके आ गया 34.2 के करीब। यानी कॉल राइटर्स में यहाँ पे स्ट्रेंथ इंक्रीज हो रहा है, कॉल राइटर्स का यहाँ पे एडिशन हो रहा है, यानी ये हमें हिंट दे रहा है कि यहाँ पे जो निगेटिव मोमेंटम है वो थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि कॉल राइटर्स का एडिशन का मतलब है कि यहाँ पे निगेटिव मोमेंटम धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, यानी कॉल राइटर्स यहाँ पे अपना स्ट्रेंथ गेन कर रहे हैं। लेकिन अभी तक इतना स्ट्रेंथ गेन नहीं किए हैं कि निफ्टी आपका 17,550 के लेवल को ब्रेक करते हुए हमारा टारगेट प्राइस 17,500 के लेवल पे आ जाए। तो अभी उतना स्ट्रेंथ गेन नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे हमें एक हिंट मिल गया कि हमने जो ट्रेड लिया वो सही डायरेक्शन में लिया और हमारे ट्रेड लेने के बाद यहाँ पे कॉल राइटर्स में स्ट्रेंथ गेन हो रहा और कॉल राइटर्स का एडिशन हो रहा और at the same time put writers का क्वांटिटी यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है। That means तो हमने जो ट्रेड लिया, हमारा जो ट्रेड का डायरेक्शन है वो सही साइड की तरफ है। यहाँ से हमें एक चीज़ क्लियर कट पता चल रहा है और यही चीज़ हमने ऑप्शन चेन के बेसिस पे आया था। तो हमने इसी चीज़ के लिए ऑप्शन चेन पे आया था कि यहाँ से हमें थोड़ा बहुत हिंट मिले कि हमने जो ट्रेड लिया वो सही ट्रेड है या फिर गलत ट्रेड है। तो यहाँ से हमें क्या पता चला, यहाँ से हमें पता चला कि हमने जो ट्रेड लिया वो बिल्कुल सही ट्रेड लिया है। तो यहाँ पे जो चार्ट है वो अभी हमें ज़्यादा क्लियरिटी नहीं बता रहा, तो यहाँ पे हम अभी ऑप्शन चेन पे ही रहना चाहेंगे और आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं और वहाँ पे हम ऑप्शन चेन को ही देखते हैं कि यहाँ पे जो बिल्डअप हो रहा है कॉल राइटर्स का, जो कॉल राइटर्स का एडिशन हो रहा है वो यहाँ पे सफिशिएंट क्वांटिटी में हो रहा है या नहीं हो रहा, जिससे हमें और भी ज़्यादा क्लियर कट डायरेक्शन का पता चल पाए। तो थोड़ी देर बाद आपको वापस से ऑप्शन चेन ही यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा। तो वापस से यहाँ पे हम ऑप्शन चेन पे आ गए और अभी जो टाइम हो रहा है लगभग आपका 12:30 के करीब टाइम हो रहा है। और अगर हम यहाँ पे प्राइस को देखें तो देख सकते हैं निफ्टी अभी आपका 17,591 के करीब ही ट्रेड कर रहा है। यानी जो हमें पिछले ऑप्शन चेन से हिंट मिल रहा था, जब हमने देखा था कि मार्केट आपका 17,600 करीब ही ट्रेड करता हुआ दिखेगा, क्योंकि वहाँ पे कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स के बीच में ज़बरदस्त फाइट चल रहा था। तो अभी हम देखते हैं कि अभी फाइट ये कैसा चल रहा है, लेकिन अभी तक प्राइस आपका 17,600 करीब ही मूव कर रहा है। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जरूर किया था, लेकिन अल्टीमेटली यहीं पे मूव कर रहा है। अब हम देखते हैं पुट साइड की तरफ, तो इधर आपका ओपन इंटरेस्ट लगभग उतना ही है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी लगभग उतना ही, ज़्यादा कोई चेंजेस देखने को नहीं मिला लास्ट टाइम से। लेकिन अगर हम कॉल साइड की तरफ आएँ तो यहाँ पे ड्रेस्टिकली चेंज देखने को मिला। ओआई लगभग आपका यहाँ पे 73 लाख के करीब पहुंच चुका है, यानी जितना पुट साइड की तरफ है उतना इधर भी हो गया, यानी यहाँ पे आपका ड्रेस्टिकली ओआई इंक्रीज किया। ओआई चेंज की बात करें तो इधर भी आपका ओआई चेंज लगभग 63.5 लाख के करीब हो गया, जो कि पहले 30 करीब था, यानी ओआई चेंज यहाँ पे आपका दो गुना बढ़ गया है। और इधर आपका ओआई चेंज आपका 33 लाख के करीब ही है, मतलब पुट साइड की तरफ जितना है उससे दो गुना ज़्यादा है और पहले जितना था उससे भी दो गुना ज़्यादा हो गया है। मतलब यहाँ पे हमें और भी कॉल राइटर्स का एडिशन ज़्यादा देखने को मिल रहा है 17,600 के स्ट्राइक प्राइस पे। अब इतना तो हमें क्लियर हो गया कि प्राइस अब आपका 17,600 के ऊपर आने के चांसेस बहुत कम है। अभी देखिए आपका इसी करीब ट्रेड करा, 17,600 करीब ही ट्रेड करा, लेकिन इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर आने के चांसेस कम है। अगर यहाँ से प्राइस आपका वापस से नीचे चला गया, यानी वापस से ये आपका 17,580 के करीब चला गया या फिर इससे नीचे चला गया, तो हम क्या करेंगे, अपना जो स्टॉप लॉस है वो 17,600 करीब लेवल पे लगा देंगे, क्योंकि अगर इस टाइम इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाया तो वापस से ये लेवल ब्रेक होने वाला नहीं है। तो यहाँ पे जो हमने सेल किया था वो 17,600 के लेवल पे सेल किया था और हमने जो एसएल लगाया था वो 17,650 के लेवल पे एसएल होगा, ये तो आपको ध्यान ही होगा। तो यहाँ पे क्या करें, हम एसएल में मॉडिफाई करेंगे, प्राइस जब 17,580 के नीचे चला जाएगा तो यहाँ पे हम एसएल को मॉडिफाई करते हुए कहाँ पे ले आएंगे, बाइंग प्राइस पे हमारा एसएल हो जाएगा। यानी किसी भी कंडीशंस में अब हमें यहाँ पे लॉस होने वाला नहीं है। आइदर यहाँ पे हम क्या रहेंगे, यहाँ पे हम प्रॉफिट में रहेंगे या फिर यहाँ पे अपना पोजीशंस हम कॉस्ट टू कॉस्ट में ही एग्जिट करेंगे। वो कब होगा, जब प्राइस आपका 17,580 के नीचे चला जाएगा तब। अब देखिए प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट हो गया, 17,588 के लेवल पे ऑलरेडी आ गया है। तो चलिए अब हम चार्ट पे देखते हैं कि वहां पे प्राइस का मोमेंटम किस तरह से हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आगे, टाइम हो रहा लगभग देख सकते हैं 1 बजे करीब टाइम हो रहा, अभी टाइम है 1 बजने में, लेकिन उसी के करीब हो रहा है।
तो यहाँ पे देखिए उसी टाइम पे मैंने क्या बोला था, सत्रह छह सौ के लेवल को ब्रेक करना मुश्किल है, अगर ब्रेक करना होगा तो यहीं पे ब्रेक करेगा, यहीं पे ब्रेक नहीं किया और ये आपका 17,580 के लेवल को नीचे आ गया है। दैट मीन्स टू अब हमें अपना स्टॉप लॉस चेंज करने का टाइम आ गया है। तो यहाँ पे हमने सेल साइड की तरफ जो एंट्री लिया था वो हमने लिया था 17,600 के लेवल करीब। अब यहाँ पे हमारा एसएल भी होगा 17,600 के लेवल करीब, यानी मैंने ऑलरेडी बता दिया था कि अब यहाँ पे हमें किसी भी कंडीशन में लॉस होने वाला नहीं है, मतलब यहाँ पे हमने लॉस को अवॉइड कर लिया। और यहाँ पे हमने हेल्प किसका ले रहे हैं, क्योंकि चार्ट से हमें ज़्यादा कोई क्लैरिटी नहीं मिल रहा है, प्राइस आपका एक रेंज में मूव कर रहा है लगभग आपका 10 बजे से लेके 1 बजे तक प्राइस आपका एक रेंज में मूव कर रहा है, लेकिन हमें ऑप्शन चेन से क्लियर कट इंडिकेशन मिल गया कि प्राइस अब नीचे जाना स्टार्ट होगा और नीचे जाना ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे हम अपने स्टॉप लॉस को वहीं पे ले आए जहाँ पे हमने सेल साइड की तरफ एंट्री लिया था, यानी हमने लॉस को अवॉइड कर लिया। और यहाँ पे अब हमें सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट हो सकता है, यानी तो हम कॉस्ट टू कॉस्ट में निकल सकते हैं, यानी प्रॉफिट के चांसेस यहाँ पे हमारा इंक्रीज हो गया। तो यहाँ पे अब मैं आपसे थोड़ी देर बाद मिलता हूँ, आइदर ये हमारा एस एल 17,600 के लेवल को हिट करे या फिर हमारा टारगेट प्राइस 17,500 के लेवल को हिट करे। तो यहाँ पे मैं आपको वापस से ऑप्शन चेन दिखाना चाहूँगा। ऑप्शन चेन में क्यों दिखा रहा हूँ, यहाँ पे ज़बरदस्त यहाँ पे चेंजेस देखने को मिले। इस तरफ अगर आप देखें सत्रह छः सौ के लेवल पे पुट साइड की तरफ तो ओ आई यहाँ पे डिक्रीज हुआ है, आपका जो 70 से ऊपर था अब यहाँ पे 63 लाख के करीब हो गया। और ओ आई चेंज में ड्रेस्टिकली डिक्रीज देखने को मिला था जो कि आपका 33 लाख के करीब है, वो यहाँ पे आपका डिक्रीज होकर 22.8 लाख के करीब रह गया। अब यहाँ पे हम कॉल साइड की तरफ आते हैं, इधर आपका ओ आई लगभग आपका 83 लाख के करीब हो गया, यानी पुट साइड की तरफ जितना है उससे लगभग आपका 10 लाख ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट इधर इंक्रीज हो गया। तो हमने पहले ही देख लिया था कि यहाँ पे कॉल साइड की तरफ ओआई का बिल्डअप जबरदस्त हो रहा है, जबरदस्त यहाँ पे एडिशन देखने को मिल रहा है कॉल राइटर्स का। और ओआई चेंज की बात करें तो ओआई चेंज भी लगभग यहाँ पे हमें 74 लाख के करीब क्लियर कट देखने को मिल रहा है। तो अगर हम उस लेवल से बात करें तो लगभग आपका 3 टाइम्स के करीब आपका ओआई चेंज ज़्यादा हो गया पुट साइड की तरफ, मतलब यहाँ पे हमें और ज़्यादा श्योरिटी मिल गया कि मार्केट अब आपका सत्रह छः सौ के लेवल से नीचे ही क्लोजिंग देने वाला, मतलब एनी how यहाँ पे मुझे कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिलने वाला। और मार्केट अभी आप देखिए सत्रह पाँच सौ चालीस के करीब ट्रेड कर रहा है, यानी ऑलरेडी मेरे फेवर में कितना मूव कर रहा है, 60 पॉइंट का प्रॉफिट ऑलरेडी मुझे मिल गया। लेकिन यहाँ पे हम 40 पॉइंट का प्रॉफिट भी नहीं छोड़ेंगे, हम इस 40 पॉइंट के प्रॉफिट को भी सिक्योर करेंगे। क्योंकि यहाँ पे एक और चीज़ देखना है, अगर हम सत्रह पाँच सौ पचास के लेवल पे आए तो सिर्फ आपको ओ आई चेंज पे फोकस करना है। इधर देखिए 14 लाख के करीब और उसके अगेंस्ट इधर आपका 19 लाख के करीब, मतलब आज का एडिशन की अगर हम बात करें तो सत्रह पाँच सौ पचास के लेवल पे भी अच्छा खासा कॉल राइटर्स का एडिशन हुआ है। सिर्फ यही नहीं, सत्रह पाँच सौ के लेवल पे देख लीजिए, ओआई पे यहाँ पे हम फोकस नहीं कर रहे हैं। ओआई चेंज इधर आपका 23 लाख करीब है और इधर आपका 25 लाख के करीब है। मतलब ओआई चेंज के बेसिस पे अगर हम देखें तो सत्रह पाँच सौ का लेवल भी यहाँ पे हमें हिट होता हुआ दिख रहा है। प्राइस यहाँ तक भी जा सकता है, इसके चांसेस हमें क्लियर कट देखने को मिल रहे हैं, क्योंकि अब जो हमें नेक टू नेक फाइट देखने को मिल रहा है वो सत्रह पाँच सौ के करीब देखने को मिल रहा है। मतलब प्राइस भी अभी आपका इसी करीब है, मतलब मार्केट जो क्लोज देगा इसी लेवल के करीब हमें क्लोजिंग देखने को मिल सकता है। इससे आइदर 25 पॉइंट ऊपर हो या फिर 25 पॉइंट नीचे हो, कहीं पे भी हमें इसी के आसपास क्लोजिंग देखने को मिलेगा, 25 पॉइंट ऊपर या नीचे, क्योंकि यहाँ पे हमें ओआई चेंज में फाइट देखने को मिल रहा है। सत्रह पाँच सौ पचास के लेवल पे कॉल राइटर्स हावी है और सत्रह छः सौ के लेवल पे तो कॉल राइटर्स जबरदस्त तरीके से हावी है। तो हमें ऑप्शन चेन भी बहुत सारा आइडिया दे देता है कि मार्केट का क्लोजिंग कहाँ पे हो सकता है, किस लेवल के नीचे हो सकता है और कहाँ पे हमें ज़बरदस्त फाइट देखने को मिल रहा है, उसी के आसपास हमें क्लोजिंग भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हमारा जो टारगेट प्राइस है उसके हिट होने के चांसेस ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, 60 पॉइंट का प्रॉफिट मिलने के बावजूद भी हम प्रॉफिट यहाँ पे बुक नहीं करेंगे, हम अपने टारगेट प्राइस के लिए वेट करेंगे जो कि हमारा 17,500 के करीब। तो चलिए आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर ये 17,600 के लेवल को हिट करेगा या फिर मेरे टारगेट प्राइस सत्रह पाँच सौ के लेवल को हिट करेगा। तो यहाँ पे एक और चीज़ देख सकते हैं, अगर आप पुट साइड की तरफ परसेंटेज ओआई चेंज देखें तो इधर आपका निगेटिव में है वो in the money put side की तरफ, और इधर कहीं है भी तो हाईएस्ट आपका डेढ़ सौ परसेंट है और उसके बाद सारे जगह आपको पचास सत्तर परसेंट देखने को मिलेगा। जबकि इधर आप अगर कॉल साइड की तरफ परसेंटेज ओआई चेंज देखो तो इधर आपका लगभग चौदह सौ परसेंट, साढ़े सात सौ, अट्ठाईस सौ परसेंट तक हमें देखने को मिल रहा है और आपका सौ परसेंट, साढ़े चार सौ परसेंट देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त है। तो ये भी आपको क्लियर कट आइडिया दे देगा कि आपने जो ट्रेड लिया वो सही डायरेक्शन में ट्रेड लिया। यहाँ पे कॉल राइटर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है और पुट राइटर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा कमजोर है। तो वीकनेस का आइडिया आपको परसेंटेज ओआई चेंज भी काफ़ी हद तक आपको दे देता है। इससे पहले भी आप देख सकते हैं, ये भी आपको क्लियर कट आइडिया दे देगा कि यहाँ पे कॉल राइटर्स का मजबूती का और पुट राइटर्स के कमजोरी का। तो चलिए यहाँ पे आपसे थोड़ी देर बाद मिलते हैं जब आइदर ये मेरे टारगेट को हिट करेगा या फिर मेरे स्टॉप लॉस को हिट करेगा। अब देखिए लगभग तीन बजे के करीब ये क्या किया, जो मेरा टारगेट प्राइस था 17,500 उसको इसने हिट कर दिया। यानी आज मुझे पूरे दिन का टाइम लग गया सिर्फ 100 पॉइंट का प्रॉफिट निकालने में, क्योंकि मार्केट आज उतनी आसानी से प्रॉफिट देने वाला नहीं था। हमने बार-बार ऑप्शन चेन का मदद लिया, वहां से हमें क्लियरिटी मिला। हमें चार्ट उतना कोई क्लियरिटी नहीं दे रहा था, चार्ट बार-बार हमें डरा रहा था, धमका रहा था, लेकिन ऑप्शन चेन से हमें आज क्लियर कट डायरेक्शन मिला है। तो कभी-कभी आपको ऑप्शन चेन बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, इसलिए सिर्फ टेक्निकल चार्ट नहीं बल्कि ऑप्शन चेन का भी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। और आज हमने क्या सीखा है कि ऑप्शन चेन के बेसिस पे आप कैसे ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं, क्योंकि चार्ट से उतना ज़्यादा कोई क्लियर कट पैटर्न हमें देखने को नहीं मिला। एक पैटर्न मिला है आपका लोअर हाई पैटर्न तो क्लियर कट मिला, लेकिन जब तक वहां से हम ट्रेड लेते तब तक काफ़ी देर हो चुका होता और उतना सिक्योरिटी भी हमें नहीं मिलता, क्योंकि मार्केट बार बार बाउंस बैक दिखा रहा था। लेकिन ऑप्शन चेन हमें काफ़ी कॉन्फिडेंस दिया कि आप सेल साइड की तरफ बने रहो, आपने जो कॉल लिया वो बिल्कुल सही डायरेक्शन में था। तो इस तरीके से हमने आसानी से 100 पॉइंट का प्रॉफिट सिक्योर कर लिया और उससे पहले भी जो भी लोग सत्रह छः सौ पच्चीस के करीब सेल किए होंगे उनको 100 पॉइंट से ज़्यादा का प्रॉफिट मिल गया होगा। और जो भी लोग ऑप्शंस में ट्रेड किए होंगे वो भी यहाँ पे लगभग आपका 70 से 60 पॉइंट का प्रॉफिट वो भी सिक्योर कर लिए होंगे, क्योंकि जिनको भी ऑप्शन सेल करना था वो सत्रह छः सौ पचास के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे आपको बाई करना था। तो ऑप्शंस ट्रेडर भी यहाँ पे आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं और जो लोग फ्यूचर्स में ट्रेड करते हैं वो भी यहाँ पे आसानी से प्रॉफिट बना सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के लाइव मार्केट में वीडियो हम आगे भी बनाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।